Good morning girls, I am Sandeep Kumar Reddy from INGENIOUS COMPETITIVE TRAINING ACADEMY. आज हम लोग पूरा का पूरा जितनी भी पार्ट्स है, पैनासिया यानी रेमेडी फॉर ऑल डिसीजेस होता है। जैसे कि हम लोग जितने भी MNS की तैयारी कर रहे हैं उनका हमने पूरा का पूरा एक पीडीएफ है जिनके बारे में पूरा का पूरा हम डिस्कस करेंगे, जिनके अंदर GK, physics, chemistry and bio का मैक्सिमम जो मैंने पिछला दो साल से इकट्ठा किया, कंपाइल किया, उनको हम डिस्कस करेंगे बिना टाइम वेस्ट किए हुए। चलिए स्टार्ट करते हैं और इन सीरीज़ को आप सुनने के बाद really you will be more helpful. So let us start with the पहला part, the uncommon festivals of India, जो कि आज के टाइम पे कुछ फेस्टिवल्स हम लोग मनाए जाते हैं, दे आर फ्यू अनकॉमन, और कुछ फेस्टिवल जो नॉर्मल मनाए जाते हैं वो उनके बारे में देखिएगा। दीपावली, जिसको हम दिवाली या फेस्टिवल ऑफ लाइट्स भी कहते हैं, सेलिब्रेटेड बाय ऑल रिलीजन, सभी लोग मनाते हैं और ये उस टाइम पे हम लोग दिया और स्वीट्स वगैरह डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, ऑल ओवर इंडिया सेलिब्रेट करते हैं। फेस्टिवल ऑफ कलर्स जिसको हम कहते हैं, होली को कहते हैं दोस्तों, सो सभी लोग होली खेलते हैं। और दशहरा, और इस दशहरे के अंदर ये हम लोग Hindu symbolises the victory of good over evil. So आपसे पूछा जाएगा ऐसे कौन से फेस्टिवल है जो कि which symbolises the victory of good over evil, तो आपको दशहरा आंसर देना होगा। अगला देखिए दोस्तों, celebrated by the Muslim honours the Prophet Muhammad, जो कि ईद उल फितर होता है, जो कि प्रॉफिट मोहम्मद का उस हॉनर में यानी बर्थ एनिवर्सरी पे इनको मनाए जाते हैं। अगला देखिए Christmas, birth of Jesus, founder of Christianity, on twenty fifth December मनाया जाता है दोस्तों Christians. Rakshabandhan, it honours the relationship between brothers and sisters. हम जानते हैं रविंद्रनाथ टैगोर जिन्होंने इनिशिएट किया वेस्ट बंगाल के अंदर। Mahashivratri celebrated by North India, normally all over the India हम लोग करते हैं, लेकिन नॉर्थ इंडिया में सबसे ज़्यादा हिंदू सेलिब्रेट करते हैं। ये लॉर्ड शिवा को सेलिब्रेट कर, इंडिकेट करता है। गुरुपूरब पंजाब में सेलिब्रेट करते हैं सिख जो भी कम्युनिटी है। गुरु नानक जो कि पहला सिख गुरु, कुल मिलाकर दस सिख गुरु हैं, जो कि गुरु नानक देव फाउंडर ऑफ सिखिज्म, और लास्ट गुरु गोबिंद सिंह है दोस्तों। लोहड़ी यानी पंजाब सेलिब्रेटेड बाय सिख्स और एक harvest festival of the state भी कह सकते हैं, और वहीं पे हम लोग बैसाखी फेस्टिवल भी तेरह अप्रैल को मनाए जाते हैं। पोंगल तमिलनाडु में सेलिब्रेट किए जाते हैं, harvest festival of the Tamil Nadu, they control the ox, वहाँ पे जल्लीकट्टू और वहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है। ओनम केरल में और बिहू असम के अंदर आप देख सकते हैं। और यहाँ पे ओनम जो है welcome to their favourite king Mahabali. Bihu जो फेस्टिवल है असम में तीन बार, it is a harvest festival of the state. It is celebrated 3 times in a year and is known as Rangoli Bihu, Kongali Bihu and Bhogali Bihu. ये अलग-अलग तीन तरह का तीन बार सेलिब्रेट करते हैं साल में। और वो पीरियड अगर आपको याद करनी है, go through the internet. Ganesh Chaturthi जो कि महाराष्ट्र में मनाया जाता है और ये जो है हिंदू लोग सेलिब्रेट करते हैं। ये जो फेस्टिवल इंट्रोड्यूस करने वाला जो पॉलिटिकल गुरु जो कि महात्मा गांधी का गोपाल कृष्ण गोखले, जिन्होंने इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट स्टार्ट किया था। और अगला देखिए दोस्तों, यहाँ पे छठ पूजा आप जानते हैं, ये छठ पूजा जो है बिहार में मनाया जाता है और ये छठ पूजा अपनी हस्बैंड का जो भी मतलब उनकी लॉन्ग लिविंग के लिए, it observes the worship of the sun god in which people seek his blessings for the prosperity. Hindus, Hindus मनाए जाते हैं। दुर्गा पूजा जो कि कलकत्ता शहर को हम लोग काफ़ी हैप्पी सिटी के नाम पे जानते हैं और जो भी वेस्ट बंगाल में, और ये Durga Puja by the Hindu celebrate करते हैं और goddess Durga it is observed in Ashwin month. अगला देखिए स्नेक बोट एक फेस्टिवल होता है जिसको हम चुंदन वल्लम्स कहते हैं और ये स्नेक बोट रेस जो है केरल में सेलिब्रेट किया जाता है। ये कुछ कुछ अनकॉमन फेस्टिवल है। देखिए स्ट्रॉबेरी फेस्टिवल जो कि पंचगनी में सेलिब्रेट किया जाता है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे पंचगनी कहाँ पर देखने को मिलता है। डेजर्ट फेस्टिवल जैसलमेर के अंदर आपको इस फेस्टिवल को देखने को मिलता है। गोवा कार्निवल गोवा में, मद्रास म्यूज़िक सीज़न जो कि चेन्नई के अंदर आप देख सकते हो। रन उत्सव <clears throat> Gujarat के अंदर देखने को मिलता है। इस रन उत्सव के अंदर आप लोग काइट वगैरह वहाँ पे उड़ाते हैं। जायरो फेस्टिवल अरुणाचल प्रदेश में आपको देखने को मिलता है। ताज महोत्सव ये आगरा में। काला घोड़ा फेस्टिवल जो कि मुंबई के अंदर इस तरह का काला घोड़ा जहांगीर आर्ट गैलरी के पास आप लोग in front of the lion gate जो कि नेवल बेस के सामने आप देखने को मिलता है। और उत्तरायण यानी काइट फेस्टिवल आपको देखने को मिलता है, ये गुजरात में आप देख सकते हो। जैसे कि मैंने आप पहले डिस्कस किया था, वहाँ पे गुजरात के अंदर रन उत्सव के साथ साथ इस उत्तरायण यानी काइट फेस्टिवल वहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है। कॉमिक कॉन इंडिया ये जो फेस्टिवल है दिल्ली के अंदर आप देख सकते हो। हॉर्नबिल फेस्टिवल जो कि नागालैंड के अंदर, हॉर्नबिल एक पक्षी होता है, वहाँ पे नागालैंड में देखने को मिलता है, वो वहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप चेक कर लीजिएगा। अगला देखिए सिंहस्थ कुंभ, सिंहस्थ कुंभ जो कि इलाहाबाद यानी प्रयागराज आज के टाइम पे जहाँ पे गंगा यमुना सरस्वती जो संग, संगम है उधर इस तरह का कुंभ, महाकुंभ मेला आप देखने को मिलता है। रंगोली बिहू फेस्टिवल जैसे कि मैंने डिस्कस किया, असम के अंदर अलग-अलग बिहू फेस्टिवल है, इसमें तीन साल में तीन बार सेलिब्रेट किए जाते हैं। The resurrection of Jesus Christ जो कि 12 अप्रैल को क्रिश्चियंस ये फेस्टिवल मनाए जाते हैं। बैसाखी पंजाब में ये rich tradition and culture prosperity 13 April Monday को मनाए जाते हैं, जैसे कि उस टाइम पे आप देख सकते हैं बैसाखी फेस्टिवल पंजाब में मनाए जाते हैं। मकर संक्रांति हिंदूस न्यू ईयर कह सकते हैं, ये आंध्र प्रदेश में 15 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। महाशिवरात्रि जैसे कि मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया, लॉर्ड शिवा। और Basant Panchami dedicated to goddess Saraswati normally 29 जनवरी को मनाए जाते हैं। और महावीर जयंती लॉर्ड महावीरा के बर्थ एनिवर्सरी पे मनाया जाता है सिक्स अप्रैल पे। उगादी जैसे कि आंध्रा में a festival to thank the deity 25 मार्च को सेलिब्रेट किया था। आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में आप संक्रांति, उगादी एंड ये देखने को मिलता है। छठ पूजा जैसे कि डेडिकेटेड सन गॉड, ये आप देख सकते हो कहाँ पे, बिहार के अंदर आप देख सकते हो। अगला देखिए अंकुरकूट पूजा या गोवर्धन पूजा जो कि celebrated as the day when Lord Krishna birthday, birth anniversary में। गुड़ी पड़वा एक grand harvest festival of Maharashtra कह सकते हैं। और वर्ल्ड ऑरेंज फेस्टिवल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप नागपुर के अंदर ये ऑरेंज फेस्टिवल वहाँ पे मनाया जाता है। La Tomatina normally tomato festival होता है, ये आप स्पेन यानी जहाँ पे बुल फाइटिंग होता है स्पेन में, वो वहाँ पे आप ला टोमाटिनो इस तरह का फेस्टिवल, अनकॉमन फेस्टिवल्स देखिए आप मैक्सिमम फेस्टिवल्स के साथ साथ अनकॉमन फेस्टिवल भी आपने कवर कर लिया। I hope इनमें से ज़्यादा कुछ देखने को मिला है। अगर आपको कुछ डिफिकल्टी लग रहा है आप दोबारा देखने जाइए, पर जो भी डिस्कस कर रहे हैं हम थोड़ा फास्ट डिस्कस करेंगे, आप चाहो तो इसको वीडियो को स्लो कर सकते हैं, that is from your end. चलिए अगला देखिए बाउंड्री लाइंस के बारे में, जो कि इंडिया और चाइना के बीच में मैकमोहन लाइन डिमार्केट किया गया है और सर हेनरी मैकमोहन के नाम पे इन्होंने ये डिमार्केट किया है, यानी उसको डिवाइड किया है। अगला बहुत ही इंपॉर्टेंट है ड्यूरांड लाइन, जो कि इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में आप देख सकते हो, और it was established by sir Mortimer Durand, जो कि इस जैसे हेनरी मैकमोहन जो डिमार्केट किया था, जो एस्टैब्लिश करने वाला जो ड्यूरांड जो कि इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में, वो है सर मोर्टिमर ड्यूरांड, उस बंदे के नाम पे ही ये लाइन देख सकते हो। 17 पैरेलल जो कि boundary line between North Vietnam and South Vietnam देख सकते हो। सो वियतनामीज के बीच में 17 पैरेलल लाइन है। रैडक्लिफ लाइन और 24 पैरेलल जो कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में रैडक्लिफ लाइन देख सकते हो, और लाइन ऑफ कंट्रोल भी वहीं पर है। और ये जो ड्रॉ करने वाला drawn by sir Cyril Radcliffe, ये भी एक जो कि इनके नाम पे है, ये रैडक्लिफ लाइन ड्रॉ किया गया है in 1947 Shimla agreement which was signed on third July 1972। और आप लोग जानते हैं इंडिया और पाकिस्तान के बीच में ये शिमला अग्रीमेंट देख सकते हो, और 1947 में ये हुआ था, और थर्ड जुलाई 1972 में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी सर रैडक्लिफ जो है 1947 में ये ड्रॉ किया, और ये शिमला अग्रीमेंट हुआ है जुलाई 1972 को हुआ है दोस्तों। अगला देखिए 38 पैरेलल The line between the North Korea and South Korea के बीच में थर्टी एट पैरेलल है। आयरन मैन ऑफ इंडिया किसको कहते हैं? सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिसको हम बिस्मार्क ऑफ इंडिया के नाम पे भी जानते हैं। और इन्हीं के नाम पे statue of unity 182 metres का हाइट, जो कि नर्मदा नदी के तट पर जहाँ पे सरदार सरोवर डैम है, और ये वडोदरा डिस्ट्रिक्ट या गुजरात में आप देख सकते हैं। और आप लोग मुझे बताएंगे उस आइलैंड का नाम क्या है जहाँ ये स्टैचू ऑफ यूनिटी उपस्थित है, उस आइलैंड का नाम आप मुझे बताएंगे। और Statue of Liberty was design by the French sculpture, जो कि आप जानते हैं जो फ्रेंच स्कल्पचर है जिन्होंने एफिल टावर को ही ड्रॉ किया था, उन्होंने ये इस, इसका पूरा डिज़ाइन किया था। उसका नाम गुस्टेव एफिल, उस जो को उसका डिज़ाइन किया था। और मेधा पाटकर जो कि नर्मदा बचाओ आंदोलन के बारे में आप जानते हैं, she was the main leading leader थी उस टाइम पे। फरक्का डैम जो है is in West Bengal, आप देख सकते हैं फरक्का डैम कहाँ पर है, वेस्ट बंगाल में। दार्जिलिंग कहाँ पर है, ये टी के लिए फेमस है, वेस्ट बंगाल में देख सकते हैं। जोजिला पास कहाँ पर है, that is between the Kashmir valley और लद्दाख के बीच में आप जोजिला पास देख सकते हैं। मसूरी जो हिल स्टेशन है located near Dehradun and Uttarakhand, जो मसूरी हिल स्टेशन है वहाँ पे हरिद्वार और ऋषिकेश और मसूरी नॉर्मली घूमने जाते हैं। एक हिल स्टेशन है दोस्तों, ये देहरादून के पास है उत्तराखंड में। और पाक स्ट्रेट जो कि is a water body separating between India and Sri Lanka, जो कि वहाँ पे सेतु समुद्रम प्रोजेक्ट भी देखने को मिलता है। Forty nine parallel boundary line between USA and Canada, Canada और यूएसए के बीच में जो बाउंड्री लाइन है वो क्या है, that is forty ninth parallel line. अगला देखिए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग हर चीज़ की जो भी हम डिस्कस कर रहे हैं, maybe it is faster but you have to go through each and everything, you have the maximum content. चलिए अगला देखिए, ऑर्डर निसे जो लाइन है, एक boundary line between the Poland और जर्मनी के बीच में, और ये नाम जो है ऑर्डर एंड निसी का, ये नदी रिवर निसी रिवर के नाम पे ये ऑर्डर एंड निसी लाइन दिया गया है। हिडनबर्ग जो कि आप boundary between Germany and Poland के बीच में आप देख सकते हो, और 1917 ड्यूरिंग the first war ये आप देख सकते हो इस लाइन को ड्रॉ किया गया है। अगला मैनरम लाइन जो कि boundary between Russia and Finland के बीच में, मैगिनोट लाइन जो है फ्रांस और जर्मनी के बीच में, और सेगफ्रिड लाइन जो है between the France and Germany. अगला name of the political leaders देख सकते हैं, जवाहरलाल नेहरू को चाचा जी के नाम पे बुलाया जाता है और 14 नवंबर को चिल्ड्रंस डे मनाए जाते हैं, और एम के गांधी महात्मा के नाम पे बुलाया जाता है और जाति पिता भी आप कह सकते हैं। पॉलिटिकल गुरु ऑफ महात्मा गांधी कौन है? गोपाल कृष्ण गोखले दोस्तों। मिसाइल मैन ऑफ इंडिया किसको कहते हैं? अब्दुल फ़कीर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम आज़ाद, यानी ए पी जे अब्दुल कलाम, जिनको मिसाइल मैन के नाम पे जाना जाता है। विंग्स ऑफ फायर, जिन्होंने ए पी जे अब्दुल कलाम ने जो किताब लिखा है wings of fire, India vision 2020, साथ में इग्नाइटेड माइंड्स, इन तीनों किताब का कंपोज किया इन्होंने। देशबंधु किसको कहते हैं? चित्तरंजन दास को हम लोग बुलाते हैं। दीनबंधु सी एफ एंड्रयूज यानी चार्ल्स फ्रेड एंड्रयूज को बुलाते हैं। राजगोपालचारी जो कि राजाजी के नाम पे बुलाया जाता है, और ये सबसे पहला और last governor general of independent India कह सकते हैं। और लाला लाजपत राय शेर पंजाब के नाम पे जाना जाते हैं और इनको लाहौर में साइमन कमीशन के दौरान अपनी छाती पे किसी ने मार दिया था, जिसकी वजह से वो काफ़ी घायल हो गया था। उसके बाद उसकी देहांत हो गया था। फ्रंटियर गांधी किसको कहते हैं? खान अब्दुल गफ़र खान, जिनको पाक, पाकिस्तान, जैसे कि आप एक ऐसा पाकिस्तान है जो कि भारत रत्न अवार्ड इनको दिया गया है। ये बाहर से बंदा पाकिस्तान से बिलोंग करता है, इनको भारत रत्न अवार्ड दिया गया है। ठीक उसी तरह इंडियन जो है शेर वहाँ पे पाकिस्तान का भी जैसे उनका एक हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, जैसे हमारा भारत रत्न है उधर का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। उस सिविलियन अवार्ड का नाम आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और मोरारजी देसाई को ये अवार्ड दिया गया है। अगला देखिए, lady with the lamp Florence Nightingale को कहते हैं, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक को कहते हैं, लोकनायक जयप्रकाश नारायण को कहते हैं। Human computer recently Shakuntala Devi movie निकाला, आ, उस मूवी के नाम पे, जैसे कि अपना विद्या बालन ने उस मूवी निकाला, ह्यूमन कंप्यूटर के नाम पे जाना जाता है। काफ़ी जल्दी फास्ट कैलकुलेशन करती है वो। अगला देखिए, लाल बाल पाल किसको, यहाँ पे लाल बाल पाल आप जानते हैं, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक एंड बिपिन चंद्र पाल, इनको हम लोग लाल बाल पाल के नाम पे जाना जाता है। लोकनायक यानी जयप्रकाश नारायण, गुरुदेव जो कि रविंद्रनाथ टैगोर को हम लोग गुरुदेव के नाम पे जानते हैं। और आप लोगों को पता होना ज़रूरी है, रविंद्रनाथ टैगोर सबसे पहले जिनको नोबेल प्राइज़ दिया गया है, सबसे पहले कौन से साल में, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगला देखिए, सरोजिनी नायडू को नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम पे जाना जाता है। अब बात आता है फाउंडर एंड ऑर्गेनाइजेशन। ब्रह्म समाज का जो भी फाउंडर है, 1828 में इसको स्थापना किया गया है। आत्मीय समाज भी राजा राम मोहन ने, जो राजा राम मोहन राय, ये दोनों आत्मीय एंड ब्रह्म समाज दोनों ने इन्होंने स्थापना की है। आर्य समाज जो कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने 1875 में इसके फाउंड फॉर्मेशन किया है। आरएसएस यानी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जो कि 27 सितंबर 1925 में इसको स्थापना किया गया, केशवराव हेड हेडगेवार। सो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आरएसएस का पूछा जा सकता है और इस तरह का अलग अलग टॉपिक्स आपको पता होना ज़रूरी है। सत्यशोधक समाज 1873 में ज्योतिबा फुले इसका मेन फाउंडर है दोस्तों। थियोसॉफिकल सोसाइटी मैडम ब्लावेट्स्की और कर्नल अल्कट 1875 में इसको फॉर्मेशन किया है। रामकृष्ण मिशन स्वामी विवेकानंद ने इसको फॉर्मेशन किया दोस्तों। और मुस्लिम लीग जो कि 1906 में आगा खान और सलील सलीमुल्ला मोइजुल मुल्क, ये लोग इसका मुस्लिम लीग का स्थापना की गई। स्वराज पार्टी जो कि 1923 में फॉर्म हुआ है बाय मोतीलाल नेहरू एंड चित्तरंजन दास और एनसी केलकर।
विश्व भारती 1912 में रविंद्रनाथ टैगोर ने स्थापना की है। और साथ में देख सकते हो आंग्लो मोहम्मदियन ओरिएंटल कॉलेज, जिसको हम लेटर इसको नाम बदल दिया गया है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम पे इसका कन्वर्ट किया है 1875 में, जो कि फाउंडर है दोस्तों सर सैयद अहमद खान, जिनकी वजह से अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी फॉर्मेशन किया गया है। आप लोगों को लगता है कि कोई भी कोई भी सवाल यहाँ छोटा नहीं है, हर सवाल आप देखते जाइएगा। अगर आपको कोई कहीं डिफ़िकल्ट लगता है आप उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाद में आप एक बार रिवाइज़ करने के लिए। सच में बता रहा हूँ, ये जो क्वेश्चन है आपको कोई भी किताब में नहीं मिलेगा, बहुत ही कम ऐसी किताब होते हैं। अगर आपको मटेरियल चाहिए आप मांग सकते हैं, I will send it by post, पर ये आप नज़रअंदाज ना करो, एग्जामिनेशन के अंदर आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है। अगला देखिए होम रूल लीग के बारे में, जो कि नाइनटीन सिक्सटीन में, 1916 में बाल गंगाधर तिलक इसका फाउंडर और अनी बेसेंट साथ में। और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया 1930 में एम एन रॉय कह सकते हैं, जो कि फाउंडर है दोस्तों। फॉरवर्ड ब्लॉक 1939 में सुभाष चंद्र बोस ने स्थापना की गई। और the Indian National Army was formed by the Mohan Singh, but later he took over by Subhash Chandra Bose with the command of Rash Behari Bose. लोगों को लगता है कि इंडियन नेशनल आर्मी जो है अपना सुभाष चंद्र बोस ने किया है, लेकिन यहाँ पे विद the यहाँ पे देखिएगा it was found by the Mohan Singh, but later he took over by Subhash Chandra Bose with the command of Rash Behari Bose. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। The company developed the Android operating system, a mobile operating system in 2007, वो हम लोग गूगल कॉरपोरेशन। अगला देखिए कुछ मिलिट्री ऑपरेशंस हैं। ऑपरेशन रेस्क्यू कहाँ पे किसके बीच में हुआ था, जैसे कि आप जानते हैं जम्मू एंड कश्मीर ऑपरेशन था ये 1947 और 48 में ये हुआ था। Operation Polo, liberation of Hyderabad ये 1948 में हुआ था। और ऑपरेशन विजय जो कि liberation of Goa from the Portuguese ये 1961 में हुआ था। और साथ में 1999 में कारगिल वार के टाइम पे भी एक ऑपरेशन विजय हुआ था। ये कुछ सवाल आप लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अलग-अलग टॉपिक से अलग-अलग आपको देखने को मिलेगा, किसी को भी नज़रअंदाज ना करो। अगला देखिए ऑपरेशन ब्लू स्टार, जो कि आप जानते हैं 1984 में वहाँ पे काफ़ी प्रॉब्लम हुआ था पंजाब में और इंसर्जेंसी हुआ था, और वहाँ पे जो भी सिख प्रॉब्लम क्रिएट किए थे उस टाइम पे, और वहाँ पे आ, इस तरह का ऑपरेशन ब्लू स्टार चली थी। ऑपरेशन ब्लैक थंडर 2 जो कि 1988 में पंजाब इंसर्जेंसी में ये ऑपरेशन ब्लैक थंडर हुआ है। और ऑपरेशन मेघदूत जो कि 1984 में सियाचिन ऑपरेशन हुआ था ये। और ऑपरेशन पूमलाई जो कि 1987 से लेकर 1990 में इसके दौरान हुआ था, श्रीलंकन ऑपरेशन था ये। ऑपरेशन कैक्टस जो कि 1988 में liberation of Maldives, so India's first overseas mission कह सकते हैं। ये जो जो भी हुआ था अब्रॉड में, मालदीव में हुआ था 1988 में ऑपरेशन कैक्टस। जितने भी ऑपरेशंस हैं मैक्सिमम आप याद रखने की कोशिश करिए। ऑपरेशन सुकून रिसेंटली क्या हुआ था 2006 में, when I was in navy, 2004 में मैं नेवी में चला गया था और 2006 में जितने भी नेवल जहाज़ वहाँ चले गए थे लेबनान, और वहाँ से इंडियंस को इवैक्यूएट किए गए थे और ये ऑपरेशन सुकून नेवी ने ऑर्गेनाइज़ किया है। ऑपरेशन जेरोनिमा जो कि 2011 में असैसिनेशन ऑफ बिन लादेन, जैसे कि आप जानते हैं उसामा बिन लादेन को जो मारे थे उस ऑपरेशन का नाम है जेरोनिमा। अगला ऑपरेशन ओडी ओडिजिनोन जो कि लिबिया में हुआ था 2011 में। ऑपरेशन वुड रोज जो कि that took place in the month after the operation Blue Star prevent the outbreak of widespread public protest in the state of Punjab, जो कि ब्लू स्टार के बाद जो ऑपरेशन ठीक थोड़ी देर के बाद होने वाला जो ऑपरेशन है वो वुड वुड रोज़ है दोस्तों। ऑपरेशन सहयोग जो कि Indian Army launched Operation Sahyog in year 2018 to rescue people in the flood hit Kerala. Indian Army has deployed its men and machinery into disaster relief and rescue operations at Kannur, Kozhikode, Wayanad and Idukki. ये रिसेंटली काफ़ी प्रॉब्लम हुआ था ऑपरेशन सहयोग, जिनकी वजह जिनकी वजह से काफ़ी लोगों को खाना वगैरह नहीं मिल पा रहा था और उस टाइम पे आर्मी वगैरह को डिप्लॉय किया गया था और साथ में नेवी भी काफ़ी हेल्प किया, सबको जाके खाना पानी दिया है। ऑपरेशन सहयोग सभी लोग जानते हैं, रिसेंटली ये हुआ था। ऑपरेशन टर्नाडो जो कि साइक्लोन भी जानते हैं इसको, ये again is the 2008 Mumbai terror attack आप जानते हैं, जब मुंबई टेरर अटैक हुआ था ये ऑपरेशन एनएसजी कमांडोज ने टेक ओवर किया था और नेवी के कमांडोज भी वहाँ पे जाके लड़े थे। उस ऑपरेशन को टॉर्नेडो या साइक्लोन के नाम पे जाना जाते हैं। Operation Cactus, para commandos of Indian Army and Marcos of Indian Navy oust Tamil national nationalist mercenaries of Plotte who instigated एक, यहाँ पे मालदीव्स में ऑपरेशन हुआ था। नेवी के साथ साथ मार, नेवी का मार्कोस यानी नेवी के कमांडोज को मार्कोस के नाम पे बुलाए जाते हैं और इंडियन आर्मी के कमांडोज जो घातक वाले, वो ऑपरेशन कैक्टस मालदीव्स में हुआ था। Operation Blue Bird Indian retaliation operation है जो कि 1987 अटैक्स असम राइफल्स आउटपोस्ट मणिपुर में ये ऑपरेशन ब्लू बर्ड हुआ था। अब बात आता है नेशनल पार्क की, जिम कॉर्बेट, जो कि आप जिम कॉर्बेट के अंदर Bengal tiger, royal Bengal tiger को देख सकते हो। ये आप देहरादून यानी उत्तराखंड में आप देख सकते हो। हजारीबाग नेशनल पार्क झारखंड में देख सकते हो। कन्हा जो है मध्य प्रदेश में आप देख सकते हैं। और अगला देखिए गिर नेशनल पार्क काफ़ी लायंस के लिए फेमस है और एशियाटिक लायंस कहते हैं, ये गुजरात में आप देख सकते हैं। संजय गांधी नेशनल पार्क बोरीवली महाराष्ट्र में आप देख सकते हैं। और वहाँ पे एक रिसेंटली काफ़ी बूढ़ा टाइगर की देहांत हो गई, उस टाइगर का नाम क्या है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बंडीपुर नेशनल पार्क जो है मैसूर कर्नाटक में देख सकते हो। काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि वन हॉर्न राइनोसरस के लिए काफ़ी फेमस है असम में, वहाँ पे दिग्बोई ऑयल मिल भी है।
Manas wild life sanctuary भी है। साथ में आप असम जो है काफ़ी चीज़ों के लिए मानसा देवी टेंपल भी वहाँ देख सकते हो। और ब्लैक बक नेशनल पार्क जो कि वेलावदर गुजरात में आप देख सकते हैं। Black buck Guindy national park जो है तमिलनाडु में देख सकते हैं। वाल्मीकि या बेट्टा नेशनल पार्क जो है बिहार में है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, किसी को भी नज़रअंदाज ना करो। Saddle Peak national park you can see in Andaman and Nicobar islands के अंदर। Gulf of Mannar marine national park Tamil Nadu में है। और साइलेंट वैली जो कि केरल में आप देख सकते हो। सिमिलीपाल उड़ीसा में है। नंदा देवी नेशनल पार्क जो है देहरादून जो कि उत्तराखंड में देख सकते हो। मानस नेशनल पार्क असम में है। और Sundarban marine national park, Sundarban सुनते ही आपको डेल्टास याद आनी चाहिए जो कि वेस्ट बंगाल में देख सकते हो। Periyar and Silent Valley national park जो है पालक्कड़ में है। और चंद्रप्रभा सैंक्चुरी यानी ये सैंक्चुरी जो है उत्तर प्रदेश के अंदर चंद्रप्रभा सैंक्चुरी देख सकते हो। डचिंगम सैंक्चुरी जो है जम्मू एंड कश्मीर में है। जल्दपारा सैंक्चुरी जो है वेस्ट बंगाल में है। Sariska and Ranthambore national park आप राजस्थान में देख सकते हो। शिवपुरी नेशनल पार्क जो कि मध्य प्रदेश में देख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर नेशनल पार्क हमने मैक्सिमम कवर करने की कोशिश की है। अगर आपको इससे ज़्यादा पता है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं ताकि लोगों को भी फ़ायदा हो। जियोग्राफिकल डिस्कवरीज जो कि साउथ पोल देखा जाए, सबसे पहले साउथ पोल पे चढ़ने वाला 1912 में अमंडसन और नॉर्थ पोल में चढ़ने वाला दो की रॉबर्ट पियरी है दोस्तों। सबसे पहले नॉर्थ पोल में गया रॉबर्ट पियरी, उसके बाद अमंडसन 1912 में ठीक तीन साल के बाद ये वहाँ पे पहुँचे। सो पहले नॉर्थ और उसके बाद south. Robert Peary 1909, Amundsen 1912। West Indies and South America जो कि आप जानते हैं ये आइडेंट डिस्कवर करने वाला कोलंबस है दोस्तों 1492 में। और ताजमानिया आइलैंड और न्यूजीलैंड जो भी आइलैंड्स को 1642 में ताजमान ने खोज किया और इसी के नाम पे ताजमानिया आइलैंड भी नाम दिया गया है। डिस्कवरी ऑफ विक्टोरिया फॉल्स जिसको हम डेविड लिविंगस्टोन इस बंदे ने डिस्कवरी किया विक्टोरिया फॉल्स को। सी रूट टू इंडिया हम जानते हैं 1498 में वास्को दा गामा आया था कैलिकट के पास, ज़ामोरिन से मिला और किंग ज़ामोरिन से मिलके वहाँ पे उसको काफ़ी सम्मान मिला है। सो वास्को दा गामा जो है सी रूट टू इंडिया यहाँ आए थे 1498 में। सोलर सिस्टम जो कि निकोलस कोपरनिकस आप जानते हैं 1540 में सेंटर सन करके बोल दिया था, इससे पहले टॉलमी थे जो कि जियोसेंट्रिक थ्योरी। अगला देखिए, जितने भी डिस्कवरीज है आपको याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लॉज ऑफ प्लानिटरी मोशन जो कि केपलर 1600 वहाँ पे उस टाइम पे जॉनिस केपलर ने खोज किया है। हवाई आइलैंड कैप्टन कुक जो कि 1770 में इसने खोज किया है। Travel through Asia along the Silk Road जो कि मार्को पोलो आप जानते हैं, जिन्होंने सिल्क रोड के through between the 1271 to 1295 के बीच में इन्होंने travel through Asia along the Silk Road travel करने वाला जो डिस्कवरर है मार्को पोलो। अब बात आता है अवार्ड्स की, बहुत ही इंपॉर्टेंट है अवार्ड्स आपके एग्जाम में आपको आएंगे। सो पुलिट्जर अवार्ड के बारे में देखा जाए जर्नलिस्ट को दिया जाता है। ग्रैमी अवार्ड जो कि म्यूज़िक में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करने के लिए दिया जाता है। Nobel Prize most coveted international award of the world instituted by Alfred Bernhard Nobel जो कि डायनामाइट को खोज किया था इसने, और इस डायनामाइट एक्सीडेंटली इसने आ, उसने फाइंड किया है। और 1901 में ये started issuing the prizes in the field of, देखिए फील्ड कितने हैं, साइंस है, लिटरेचर है, पीस है, मेडिकल साइंस है और इकोनॉमी है। इन पांच फील्डों में दिया जाता है। और जो भी उस टाइम पे प्राइज़ मनी मिला था उनको, और उसका जो पैसा आज इंटरेस्ट हर साल का जो भी इंटरेस्ट है उसका प्राइज़ मनी डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है in the field of science, literature, peace, medical science and economy. बहुत ही इंपॉर्टेंट है। The award is given on the tenth December in the name of Alfred Nobel, और यानी ऑस्ट्रिया के जो कैपिटल है वियना में दिया जाता है। सबसे पहले नोबेल प्राइज़ इंडिया में लिटरेचर में मिला है रविंद्रनाथ टैगोर, वेस्ट बंगाल से बिलोंग करता है, गीतांजलि किताब की वजह से। Hargobind Khorana was awarded the Nobel Prize for genetic code in medical science, जो कि आप जानते हैं ये मेडिकल साइंस में इनको दिया गया है। ये इंडिया से बिलोंग करता है, जिसको हम फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन भी के नाम पे भी जानते हैं। ऑस्कर अवार्ड वाज वन छत्तीस बार, जो कि वाल्ट डिज्नी को दिया गया Oscar awards. Global 500 award, global 500 awards are given for the outstanding achievement in the field of protection of environment field में ये दिया जाता है। मैन बुकर प्राइज 2016 में, सॉरी 2014 में is awarded to Richard Flanagan, Flanagan. So ये मैन बुकर प्राइज 2014 में जिसको मिला है वो है रिचर्ड फ्लैनगन। और मूर्ति देवी साहित्य पुरस्कार, ये जो अवार्ड है भारतीय ज्ञानपीठ को दिया गया था। First women to win the Jnanpith award, सबसे पहला औरत जो कि ज्ञानपीठ अवार्ड लेने वाली आशा पूर्णा देवी दोस्तों। और Roland Garros is the grand slam title of French Open, आप जानते हैं यूएस ओपन जानते हैं, फ्रेंच ओपन जानते हैं। यहाँ पर Roland Garros is the grand slam title जो कि फ्रेंच ओपन आप जानते हैं। The other term for genetic engineering is DNA यानी deoxyribonucleic acid editing. Nobel Prize for DNA editing this year chemistry में दिया गया है। और आप याद रखिएगा किसको, recommended DNA technology Chimeric DNA, breaking of two DNA, doctor Lalji Singh DNA laboratory आप देख सकते हो हैदराबाद में, दूसरा चंडीगढ़ में है। सो ओवरऑल क्या है, इस बार जो मिला है वो डीएनए एडिटिंग के लिए केमिस्ट्री में मिला है, और साथ में आपको doctor Lalji Singh DNA laboratory Hyderabad में है और एक चंडीगढ़ में है। सो रेलेवेंट जो भी इंफॉर्मेशन है हम आपको प्रोवाइड करेंगे। और डॉक्टर सी वी रामन को नोबेल प्राइज़ दिया गया है 1930 में, रामन इफेक्ट की वजह से इनको साइंस फील्ड में दिया गया है। मदर तेरेसा जिनको नोबेल प्राइज़ दिया गया है पीस अवार्ड एंड सर्विस के सर्विस के लिए, पीस एंड सर्विस के लिए 1979 में इनको दिया गया है। 2000 आप मुझे बताएंगे मदर तेरेसा का एक्चुअल नाम क्या है। और 2014 में Nobel peace prize was shared with the Malala Yousafzai जो कि पाकिस्तान की छोटी सी यंग यंगेस्ट लड़की है, और कैलाश सत्यार्थी जो कि बचपन बचाओ आंदोलन फॉर्मुलेट किया इन्होंने, और इनको दोनों को पीस अवार्ड दिया गया जो कि पीस अवार्ड नॉर्मली ओस्लो में दिया जाता है। The man city of Kashmir valley जो कि श्रीनगर को कहते हैं, दाल लेक वहाँ पर है और साथ में मुगल गार्डन भी वहीं देख सकते हो। नेशनल बोटानिकल गार्डन जो कि आप लखनऊ में देख सकते हो। सबसे पहला ऑस्कर अवार्ड दिया जाने वाला किसको दिया गया है? सत्यजीत राय को। इन्होंने एक मूवी डायरेक्ट किया है, उस मूवी का नाम क्या है आप मुझे बताएंगे। सबसे पहला movie. The two highest gallantry awards जो कि परमवीर चक्र और महावीर चक्र आप जानते हैं, यहाँ पे गैलेंट्री पूछा गया, ठीक है। अगला an international women of courage awards is given for given out by the US department of states. ये जो अवार्ड है इंटरनेशनल वुमेन ऑफ करेज, ये अवार्ड यूएस डिपार्टमेंट वाले देते हैं। और ऑस्कर अवार्ड जो कि फिल्म में अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन की वजह से देते हैं। महात्मा गांधी पीस प्राइज़ जो है गांधीयन वैल्यूज़, उनके बारे में जो भी गांधीयन वैल्यूज़ की वजह से ये देते हैं। भारत रत्न एक्सेप्शनल वर्क होता है for advancement of art, literature, science and in recognition of public service of highest order, जो कि भारत रत्न दिया जाता है। Padma Vibhushan second civilian award आप जानते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे पद्म भूषण, पद्म विभूषण अलग अलग अवार्ड्स है। सो यहाँ पे भारत रत्न हाईएस्ट सिविलियन है, उसके बाद पद्म विभूषण आता है। देखिए सेकंड सिविलियन अवार्ड कह सकते हैं। ये आप आपसे पूछा है which is the second civilian award, आपको पद्म विभूषण बताना है। थर्ड उसके नीचे पद्म भूषण आता है। ये किस फील्ड में दिया जाता है? Exceptional and distinguished services in any field including services rendered by the government servants. अगला पद्म भूषण जो कि थर्ड सिविलियन अवार्ड होता है, distinguished service of high order in the any field including service rendered by the government servants. और पद्मश्री उसके बाद चौथा में ये सब पद्मा अवार्ड्स हैं। Distinguished service in any field including service rendered by the government servants. उसके बाद गैलेंट्री अवार्ड में देखा जाए Paramvir Chakra highest decoration of for the valour, conspicuous bravery और some daring और pre eminent act of valour और self sacrifice in the presence of the enemy. जो भी सेल्फ सैक्रिफाइस देते हैं उनको परमवीर चक्र दिया जाता है। Mahavir Chakra second highest military decoration, conspicuous, conspicuous gallantry in the, जो कि सबसे पहले परमवीर चक्र, उसके बाद महावीर चक्र, उसके बाद in the presence of whether on land, at sea और इन एयर, जो कि सेकंड पोजीशन में देख सकते हो। उसके बाद आता है Vir Chakra, bravery in the battlefield during the war. अब बात आता है दोस्तों Ashok Chakra, highest peace time military decoration कह सकते हैं, most conspicuous bravery और some daring और pre eminent act of valour और self sacrifice during the peace time. कुछ वॉर टाइम होते हैं, कुछ पीस टाइम होते हैं। सो पीवीसी, परमवीर चक्र जो भी दिया गया, वीर चक्र, ये सब जितना भी चक्र, ये वॉर टाइम होते हैं, कुछ पीस टाइम होते हैं। सो यहाँ जो highest peace time military decoration क्या है, अशोक चक्र। और उसके बाद जो है Kirti Chakra, conspicuous gallantry during the peace time. अगला राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, ये एक्सेप्शनल स्पोर्टिंग परफॉर्मेंस में दिया जाता है। ध्यानचंद अवार्ड जो है life time achievement award in sports में, और द्रोणाचार्य अवार्ड जो है ये कोचेस को दिया जाता है, जो कि अच्छा कोच, कोच जो, जो भी रहेंगे। Arjuna award for the outstanding sports person को दिया जाता है, 1961 से इसको स्टार्ट किया गया है। Highest sports award of India जो कि राजीव गांधी खेल रत्न रिसेंटली कोहली को दिया गया है। साहित्य अकेडमी अवार्ड जो है लिटरेचर अवार्ड होता है, और मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज़ जो है इंग्लिश नॉवल के लिए दिया जाता है। और आपको पता होना ज़रूरी है इस तरह का मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज़ जो कि राइटर्स को दिया जाता है। रोमन मैग्सेसे अवार्ड जो है that is awarded to the Asian person for various categories named after Philippine president for journalism, public service, community leadership, journalism, literature and creative arts. जो रोमन मैग्सेसे हैं ये फिलिपाइन के प्रेसिडेंट के नाम से दिया जाता है, और ये जर्नलिज्म के जो भी अच्छे परफॉर्म करते हैं और पब्लिक सर्विस के लिए उनको दिया जाता है। Dada Saheb Phalke award life time achievement award in the film industry के आपको पता होना ज़रूरी है। Dada Saheb Phalke award recently Amitabh Bachchan को भी दिया गया है। Cups, trophies and games, Thomas cup, Uber cup बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आप याद कर लीजिएगा, आपको कोई ना कोई एक सवाल आ ही जाता है। थॉमस उबर कप ये जो है बैडमिंटन के संबंधित कप है, और Aga Khan, Rangaswamy, Beighton cup and Nehru trophy. यहाँ नेहरू कप नहीं बोला है, नेहरू ट्रॉफी बोला है। ये सब जो है हॉकी के संबंधित है। Davis, Wimbledon, Grand Prix, फेडरेशन, ये जितने भी लॉन टेनिस के संबंधित, फ्रेंच ओपन भी, यूएस ओपन भी देख सकते हो। अगला Durand IFA Shield, Merdeka, DCM cup and Subroto, ये जितने भी हैं ये फुटबॉल के संबंधित है। अगला देखें Duleep trophy, Ranji, Ashes, Deodhar, IPL trophies, ये सब क्रिकेट के संबंधित। और स्वेतलिंग कप बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्वेतलिंग कप जो है टेबल टेनिस के संबंधित, राइडर कप गोल्फ और गॉर्डन बेनेट ट्रॉफी जो है मोटर रेसिंग के कंसर्निंग, और प्रिंस ऑफ वेल्स ट्रॉफी जो है याटिंग यानी आप सेलिंग याट, वाल बेकर ट्रॉफी जो कि बॉक्सिंग के संबंधित, डर्बी हॉर्स रेसिंग का कंसर्निंग है, और एजरा कप जो है पोलो, डियोधर ट्रॉफी जो कि क्रिकेट के संबंधित, आप देखिएगा यहाँ पे हॉर्स रेसिंग डर्बी। अगला ऑफिशियल बुक्स एंड नेशंस जो कि हर नेशन का एक ऑफिशियल बुक होता है। ग्रीन बुक जो है इटालियन एंड पर्शियन पब्लिकेशन संबंधित, और वाइट बुक जो है जर्मनी एंड पोर्तुगल, चाइना, इनका ऑफिशियल पब्लिकेशन है। ब्लू बुक जो है ब्रिटिश गवर्नमेंट का ब्लू बुक ऑफिशियल बुक है, और ग्रे बुक जो है official publication of Japan and Belgium. Orange book जो है नेदरलैंड्स में देख सकते हैं, येलो बुक जो है फ्रांस। याद रखिएगा, जितना हो सकता है उतना याद रखिए। आपसे अगर पूछा जाता है आपको एटलीस्ट एक दो तो पता होना बहुत ही इंपॉर्टेंट, एटलीस्ट एलिमिनेट करके ऑप्शन टिक कर सके। अगला देखिए मॉन्यूमेंट्स एंड लोकेशन के बारे में। इंडिया गेट आप न्यू दिल्ली में देख सकते हैं, जंतर मंतर जो कि न्यू दिल्ली में है और साथ में जयपुर में भी आप देख सकते हैं, जिनको कंस्ट्रक्ट करने वाला जयसिंह टू। और कहाँ कहाँ पे जंतर मंतर देख सकते हो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। लिंगराज टेम्पल जो कि भुवनेश्वर में है, और Konark temple was called by European sailors as black pagoda के नाम पे यूरोपियन सेलर्स इसको बुलाए जाते हैं। जगन्नाथ टेम्पल जो कि पुरी में है, आनंद भवन आप इलाहाबाद में देख सकते हो, दिलवारा जैन टेम्पल माउंट आबू राजस्थान में है, जामा मस्जिद जो कि न्यू दिल्ली में है, गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है। 2020 में ओलंपिक गेम्स आ, होना था लेकिन वो इक्कीस का हो गया, टोक्यो में जापान में होने वाला है। मलयालम जो है एक पालिंड्रोमी लैंग्वेज है, आप रिवर्स पढ़ लीजिए फिर भी आप मलयालम सुन आ, उसको पढ़ सकते हो। सो पालिंड्रोमी यानी आप रिवर्स भी पढ़ोगे तो तब भी आप सेम पढ़ सकते हो। अगला देखिए highest literacy rate in India आप केरल में देख सकते हो। Supreme commander of armed forces के नाम पे प्रेसिडेंट को बुलाया जाता है, जिनको हम सबसे पहला सिटीजन ऑफ इंडिया भी कहते हैं। First Indian to go in space जो कि विंग कमांडर राकेश, यहाँ इंडियन पूछा गया है, विंग कमांडर राकेश जो कि इंडियन एयरफोर्स का ऑफिसर है। और बाय the satellite, किस सैटेलाइट में गया था? सोयुज टी इलेवन, क्योंकि उस टाइम पे हमारे पास कोई भी सैटेलाइट नहीं थी। वो यूएसएसआर रशिया की हेल्प से आ, सात दिन के लिए गए थे वो लोग, अप्रैल सेकेंड नाइनटीन एटी फोर में गए थे। सोयुज टी इलेवन उस सैटेलाइट में इन्होंने वहाँ पे टेक ऑफ किया है।
First sunrises in India, India में अरुणाचल प्रदेश में एक डांग है जहाँ पे सबसे पहला सनराइज़ आप देख सकते हो। अरुणाचल प्रदेश की जो कैपिटल है ईटानगर। आर्किटेक्ट एंड डिज़ाइनर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कौन आर्किटेक्ट और कौन डिज़ाइनर है, ये आप लोगों को कुछ ना कुछ एक सवाल आ ही जाता है। ली कार्बुजियर फ्रेंच आर्किटेक्ट है जो कि चंडीगढ़ सिटी को प्लान करने वाला। उस्ताद अहमद लाहौरी, ये आर्किटेक्ट जो है ताजमहल एंड रेड फोर्ट का इन्होंने डिज़ाइन किया है, बहुत ही important Lahori architect of Taj Mahal and Red Fort. Edwin Lutyens जो कि डिज़ाइनर ऑफ इंडिया गेट आप जानते हैं, जो कि दिल्ली में उपस्थित है, एडविन लुटियन इसका designer. Architect of Hawa Mahal Lalchand Ustad, Hawa Mahal जो कि कहाँ पर है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। कुतुब मीनार जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक खुद डिज़ाइन किया था। Designer of Statue of Unity जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल का राम वी सुतार ने डिज़ाइन किया है। इनमें से कुछ ना कुछ इस तरह के टॉपिक से आपसे पूछा जा सकता है। Designer of Statue of Liberty जो कि फ्रेडरिक अगस्टी बार्तोली जो कि आप जानते हैं जिसने डिज़ाइन किया है। फोर्ट, फोर्ट विलियम, यहाँ डब्ल्यू नहीं, फोर्ट विलियम जो कि अंडर द जॉन गोल्ड्सबरो ये कंस्ट्रक्ट किया गया था। ये कहाँ पर है आप कैलकाटा में देख सकते हो। ओल्ड एंड न्यू नेम्स, पहले क्या नाम थे और आज के टाइम पे क्या नाम है। पहले सियाम नाम पे जानते थे, आज के टाइम पे थाईलैंड, बर्मा, अभी म्यांमार हो गया, सिलोन हम श्रीलंका बोलने लगे, ज़ैरे यानी कांगो को कहते हैं, न, कहते थे, और हॉलैंड जो कि अभी नीदरलैंड्स के नाम पे जानते हैं, ईस्ट टाइमर अब हो गया टाइमर लेस्डी, और फॉर्मोजा जो कि ताइवान को पहले फॉर्मोजा के नाम पे जानते हैं, मलेशिया को मलाया, मेडागास्कर को मल-, मलागाजे के नाम पे जानते हैं, मेसोपोटामिया जो कि इराक को पहले बुलाते थे, पर्शिया आज के टाइम पे ईरान है, सैंडविच आइलैंड जो कि हवाईन आइलैंड्स भी कहते हैं आज के टाइम पे, डच ईस्ट इंडीज़ जो कि इंडोनेशिया को पहले कहते थे, गोल्ड कोस्ट यानी अभी घना कहते हैं, और कोट डे-, कोट डिवोरे जो कि इवोरी कोस्ट को कहते हैं। बस ये सब चीज़ें आप याद रखिएगा। और नॉर्थर्न रोडीशिया यानी आज के टाइम पे जाम्बिया के नाम पे, सदर्न रोडीशिया यानी जिम्बाब्वे को कहते हैं, और बोट्सवाना को पहले बोजवाना लैंड, एलाइज आइलैंड्स आज के टाइम पे तुवालू कहते हैं, अबिसिनिया यानी इथियोपिया के नाम पे जानते हैं, उसका जो कैपिटल है एडिस अबाबा। अंडोरा आज के टाइम पे अंकारा के नाम पे, ब्रिटिश गयाना जो कि गयाना के नाम पे जानते हैं, केप कार्निवल, केप कैनेडी आज के टाइम पे, साउथ वेस्ट अफ्रीका जो कि Namibia, Upper Volta, Burkina Faso, Calicut Kozhikode आज के टाइम पे जानते हैं, पहले कैलिकट के नाम पे जाना जाता था। ऊटी उदगमंडलम अब रंगून, अभी यंगून हो गया।
पौंडीचेरी अभी पुदुचेरी हो गया, जो कि आज के टाइम पे लेफ्टिनेंट गवर्नर किरण बेदी है। इलाहाबाद अभी प्रयागराज के नाम पे जानते हैं, पहले वो प्रयागराज था, बाद में इलाहाबाद हो गया, फिर फिर बाद में उन लोग प्रयागराज कर दिया। पहले बैंगलोर था, आज के टाइम पे बेंगलुरु कर दिया है। तिरुवनंतपुरम अब वापस तिरुवनंतपुरम कर दिया। अगला त्रिवेंद्रम अभी तिरुवनंतपुरम कर दिया है। पंजिम आज के टाइम पे पनाजी, और बनारस वाराणसी हो गया, और कानपुर जो कि कानपुर के नाम पे अभी नया नया नाम आ गया। और पर्सन एंड प्लेसेस के बारे में रविंद्रनाथ टैगोर जो कि शांतिनिकेतन आप जानते हैं, और रविंद्रनाथ ठाकुर का है, और गुरु नानक का तलवंडी जो कि उनकी प्लेसेस है। सरदार पटेल बारडोली सत्याग्रह आप जानते हैं, सो वहाँ पे आप सरदार पटेल का देख सकते हो, उन्हीं प्लेस से बिलोंग करता है। और रामकृष्ण परमहंसा जो कि बेलूर, जो बेलूर है वहाँ पे रामकृष्ण परमहंसा, और ये रेस्पेक्टिव प्लेसेस है। राणा प्रताप जो कि चित्तौड़ हल्दीघाटी वहाँ पे हुआ था, उसमें राणा प्रताप का काफ़ी अच्छी इंपॉर्टेंट रोल थी हल्दीघाटी, बैटल ऑफ हल्दीघाटी में, सो चित्तौड़ जाना जाते हैं। अकबर फतेहपुर सिकरी वहाँ पे बुलंद दरवाज़ा बनाया था। गौतम बुद्ध जो कि कपिलवस्तु और लुम्बिनी जो कि रेस्पेक्टिव प्लेसेस है। सी एन अन्नादुराई कंचीपुरम और आचार्य विनोबा भावे पुनार, अरविंद घोष पुदुचेरी, वहाँ पे एक बड़ा सा आश्रम भी देख सकते हो अरविंद घोष का। महात्मा गांधी पोरबंदर राजघाट जो कि death place of Mahatma Gandhi Rajghat. Tipu Sultan Srirangapatnam और राजीव गांधी श्री पेरम्बदूर, वीवो चिदम्बरम पिल्लई जो कि ट्यूटिकोरिन, महावीरा जो कि उज्जैन, लॉर्ड कृष्णा वृंदावन। ये अलग अलग है जो कि आपको याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम लोग मैक्सिमम जितने भी मैंने इकट्ठा किया उस इन्फॉर्मेशन को हम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आपको लगता है कि थोड़ा ज़्यादा है तो ज़्यादा पढ़ना ख़राब नहीं है, आप कम टाइम में जितना ज़्यादा जानोगे उतना फ़ायदा रहेगा, ताकि आप लोग कोई भी सवाल आ जाए, आपको किसी भी सिचुएशन से कहीं भी सवाल आ जाए, आप बाकी सबसे अलग रहोगे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो कि सदाकत आश्रम आप जानते हैं, उन्हीं का बाबा आमटे आनंदवन है, और मदर तेरेसा का निर्मल हृदय, और जीसस क्राइस्ट जो कि जेरूसलेम बर्थ प्लेस है, अलेक्जेंडर द ग्रेट जो कि मैसेडोनी, मोहम्मद प्रॉफिट जो कि मक्का आप जानते हैं, नेपोलियन सेंट हेलिना जो कि नेपोलियन का प्लेस है, नेल्सन जो कि ट्राफलगर जगह है जहां नेल्सन का है, और नेपोलियन जो कि वाटरलू, बैटल ऑफ वाटरलू आप जानते हैं। फूड एंड नेशन, कौन सा देश का क्या क्या है। चाउमीन जो खाते हैं वो चाइना से, और ये एक सवाल रिसेंटली भी पूछा जा रहा है। और पायला जो कि स्पेन में काफ़ी फेमस है, बाकलावा जो कि टर्की में फेमस है, और बर्गर जो कि अमेरिका से आया है ये, फिश एंड चिप्स इंग्लैंड में देख सकते हो, सुशी जापान में है, और फिजोदा जो कि ब्राज़ील में है, कटलेट नॉर्थ इंडिया में देख सकते हो, पिज़्ज़ा जो है इटली से आया। देखिएगा जितने भी फूड है आपसे इस तरह का सवाल आपसे पूछा जाएगा। चाउमीन कहाँ का है, चाइना का। सो इस तरह का आपसे पूछा जाएगा, आप मुंह खोल के बैठ जाओगे तो अच्छा नहीं होगा। सो जो भी सवाल हम दिए जा रहे हैं इसको नज़रअंदाज ना करो। अगर आपको इनकी हार्ड कॉपी या प्रिंट आउट चाहिए, आप मटेरियल के लिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं।
अब रोड कंस्ट्रक्शंस के बारे में देखते हैं। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल जो कि रेक्टेंगल पिरामिड भी जानते हैं, ये नेशनल हाईवे का जो कि क्वाड्रिलेटरल जो है दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, चेन्नई के बीच में आप देख सकते हो। 5846 किलोमीटर्स डिस्टेंस आप देख सकते हो, अलग अलग जगह से कनेक्ट करता है। दिल्ली टू कलकत्ता जाने वाली नेशनल हाईवे टू, उसके बाद Delhi to Mumbai three, Mumbai to Chennai four, Chennai to Calcutta पाँच। ये आप सीक्वेंस याद रख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके दिमाग में चलना चाहिए। This joints तेरह स्टेट्स को ज्वाइन करता है, लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे कह सकते हैं अमोंग ऑल दोस, जो कि चेन्नई से कैलकाटा जाने वाली सबसे लॉन्गेस्ट है और वो एन एच फाइव है। अगला देखिए एन एच वन जो कि अमृतसर से लेके दिल्ली तक, और एन एच टू जो है दिल्ली से कलकत्ता, जिसको हम ग्रैंड ट्रंक रोड भी जानते हैं। और जो ग्रैंड ट्रंक रोड है शेरशाह सूरी फ्रॉम पेशावर, ये कंस्ट्रक्ट किया था। पूछा जाएगा आपसे जीटी रोड कंस्ट्रक्ट करने वाला किंग कौन है? Sher Shah Suri. Longest national highway जो कि चौबीस फोर्टी फोर है कश्मीर से लेके कन्याकुमारी, और शॉर्टेस्ट जो कि फोर्टी सेवन ए है वेलिंगटन टू केरला। तो वेलिंगटन टू केरला आप देख सकते हो, छोटा सा वहाँ पे केरला में है, देख सकते हो फोर्टी सेवन ए। भारतमाला प्रोजेक्ट जो है ये Indian roads between places of tourism, for the tourism purpose ये भारतमाला प्रोजेक्ट स्टार्ट किए गए थे। नेशनल हाईवे वन दिल्ली से लेकर अमृतसर जो कि अम्बाला से और जलंधर आप देख सकते हो। National highway one one A जो है जालंधर टू उरी, और N H two Delhi to Calcutta three हमने डिस्कस किया आगरा टू मुंबई, और N H four Thane to Chennai, और एन एच फाइव जो है बहरगोटा जो कि कोलकाता से लेकर चेन्नई आप देख सकते हो, वो पूरा एन एच फाइव है। N H six Hazira to Kolkata so via Nagpur, और N H seven Varanasi to Kanyakumari, N H eight Delhi to Mumbai, N H nine Pune to Machilipatnam. So देख लीजिएगा जितना आप इंपॉर्टेंट है, अप टू सिक्स तक इंपॉर्टेंट है, फाइव तक इंपॉर्टेंट है। N H ten Delhi to Fazilka proceeding to Indo Pak borders, N H fourteen Beawar to Radhanpur, और N H fifteen Pathankot and Kandla, N H twenty four Delhi to Lucknow, N H twenty seven so जो कि तीन हज़ार पाँच सौ सात किलोमीटर है। Long road is the second longest national highway in India. सबसे पहला आप north west north south corridor कह सकते हैं। एन एच ट्वेंटी सेवन जो है second highest in India. So यहाँ पे नेशनल हाईवे फोर्टी फोर आज के टाइम पे बुलाया जाता है, पहले नेशनल हाईवे सेवन के नाम पे।
Jhansi is the junction of north south and east west corridors, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। झांसी एक ऐसा सिटी है जहाँ पे नॉर्थ साउथ के साथ साथ ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर का भी जहाँ मिलता है। एन एच थर्टी नाइन जो कि Numaligarh to Indo Myanmar border में देख सकते हो। अगला एन एच फोर्टी फोर देख सकते हैं, जिसको आज के टाइम पे एन एच फोर्टी फोर है, पहले एन एच सेवन के नाम पे जाना जाता था। सो ये एक हाईवे है। It has come into being by merging zero seven major national highways, जो कि मैक्सिमम नेशनल हाईवेज को मर्ज करके इसको बनाया गया है। Major stretch of N H forty four are part of the north south corridor and the golden quadrilateral connects several important Indian cities from Srinagar to Kanyakumari. So N H forty four का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है दोस्तों। एन एच फोर्टी एट पहले एन एच एट के नाम पे जानते थे, देख सकते हो किस किस के बीच में गया है। और longest highway in India between Jammu and Tamil Nadu, so जो कि नॉर्थ वेस्ट कॉरिडोर के नाम पे जाना जाता है। साउथ वेस्ट कॉरिडोर, ये साउथ वेस्ट नहीं, ये आ, जैसे कि आप जानते हैं इसको साउथ नॉर्थ, जैसे कि ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर है, यहाँ पे ईस्ट वेस्ट कर लो। ईस्ट में आप सिलचार से लेके वेस्ट में पोरबंदर गुजरात तक। By using map you can find, क्या फाइंड कर सकते हैं, डिस्टेंस, डायरेक्शन एंड एल्टीट्यूड का मेजर कर सकते हैं। Southern most point of India जो कि इंदिरा पॉइंट को कहते हैं। Southern most peninsular of India जो कि कन्याकुमारी, जो कि पेनिनसुला के अगर बोला जाता है तो कन्याकुमारी है, पॉइंट कहते हैं इंदिरा पॉइंट है, जो कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में देख सकते हो। अगला देखिए eastern most tip of India where sun rises, जो कि डोंग में आप देख सकते हो। Tropic of Cancer passes through कितने स्टेट्स के थ्रू, आठ स्टेट के through, Gujarat, Rajasthan, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Jharkhand, West Bengal and Tripura and Mizoram. इन आठों के through tropic of Cancer pass होता है। अगला देखिए oceans of the world, Pacific Ocean है सबसे बड़ा, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Arctic जो कि छोटा है, और सदर्न ओशन कुल मिला के पाँच है, और five major oceans Arabian Seas, Caspian Sea, Bay of Bengal, ये आप जानते हैं। सीस अगर बोला जाए ओशंस ये बड़े बड़े हैं, पैसिफिक ओशन है, Atlantic, Indian, Arctic and south southern ocean. बाकी सीज आप देख सकते हैं। Deepest biggest ocean in the world जो कि पैसिफिक है, जहाँ पे मरियाना ट्रेंच है दस हज़ार नौ सौ नाइन हंड्रेड नाइन्टी फोर मीटर्स आप देख सकते हो, चौरानबे। अगला देखिए प्रेशर एट मरियाना, जो कि नॉर्मल प्रेशर से ज़्यादा थाउजेंड टाइम्स ज़्यादा वहाँ पे देखने को मिलता है। India liberated from the liberated Goa from the Portuguese in the year 1961। Puducherry को हम लोग आज के टाइम पे फ्रेंच कॉलोनी के नाम पे भी जानते हैं। सबसे पहला फीमेल के बारे में कर्ण मल्लेश्वरी जो कि सबसे पहले ब्रॉन्ज मेडल ओलंपिक्स में वेट लिफ्टिंग में जीतने वाली लड़की। फातिमा बीबी सबसे पहला फीमेल जज of Supreme Court of India. Christian missionary was the first to come to India जो कि सेंट थॉमस के टाइम पे ये लेके आया था। और राजकुमारी अमृत कौर पहला Indian woman who became cabinet minister. और बुला चौधरी सबसे पहला वुमेन है जो कि across the sea channels of 5 continents इन्होंने पास किया है। किरण बेदी जो कि सबसे पहला वुमेन है जो appointed civilian police adviser of the United Nations, सबसे पहला वुमन है। मिस सरोजिनी नायडू पहला वुमन गवर्नर ऑफ स्टेट जो कि उन्हें एज ए गवर्नर इन्होंने यूपी का सबसे पहले टेक ओवर किया था 1961 में। और देखिए miss Indira Gandhi first women prime minister कह सकते हैं। मिस सीबी मुत्तम्मा सबसे पहला women ambassador, first women who cleared Indian civil services, ये पहला औरत है जो कि सीबी मुत्तम्मा। और Vijay Lakshmi Pandit first women president of United Nations General Assembly UNGA जो कि वुमेन प्रेसिडेंट कह सकते हैं। सुचेता, सुचेता कृपलानी सबसे पहला women chief minister of Uttar Pradesh, वो गवर्नर थी सरोजिनी नायडू। सुचेता कृपलानी जो है यूनाइटेड प्रोविंस यानी उत्तर प्रदेश का ये चीफ मिनिस्टर बन गई। अब देखिए अगला, मीरा कुमार आप जानते हैं सबसे पहला women speaker of Kolkata. Aarti Gupta Saha सबसे पहला वुमन क्रॉस्ड इंग्लिश चैनल जो कि सबसे पहला फीमेल है जिसे रिसीव्ड पद्मश्री अवार्ड 1960 में उनको आरती गुप्ता साहा को दिया गया है। कल्पना चावला सबसे पहला वुमन कॉस्मोनॉट है दोस्तों। और दीपा कर्माकर आप जानते हैं पहला वुमेन जिम्नास्ट जिनको मेडल मिला है कॉमनवेल्थ गेम्स में। रीता फारिया सबसे पहले टाइटल मिस वर्ल्ड लेने वाली। और सुष्मिता सेन जो कि मिस यूनिवर्स की टाइटल इन्होंने लिया है। प्रतिभा देवी सिंह पाटिल सबसे पहला वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। और सुरेखा यादव सबसे पहला फीमेल ट्रेन ड्राइवर जो कि ट्रेन ड्राइवर है। और दुर्बा बनर्जी सबसे पहला वुमेन कमर्शियल पायलट कह सकते हैं। Doctor Asha Pandey first Indian who received the Legion d'Honour award जो कि आशा पांडे को दिया गया है। ये ऑनर जो है हाईएस्ट फ्रेंच ऑर्डर होता है, order of merit for military and civil merits में दिया जाता है, फ्रेंच का अवार्ड है। कोनेरी हम्पी सबसे पहले youngest women who achieved the title of grand master chess में मिला है इनको। आशा पूर्णा देवी सबसे पहला women who received the Jnanpith award, सबसे पहले ज्ञानपीठ अवार्ड लेने वाली औरत। इंडिया इंदिरा, इंदिरा गांधी जो है सबसे पहला वुमन है जो कि भारत रत्न लेने वाली। संतोष यादव सबसे पहला वुमन है जो कि माउंट एवरेस्ट को 2 बार इसने चढ़ा था।
नंबर ऑफ़ प्लेयर्स एक एक गेम में कैसे होते हैं, क्रिकेट और फुटबॉल और हॉकी के अंदर आप देख सकते हैं। हॉकी का स्पेलिंग गलत है, सो डोंट वरी। सो यहाँ पे 11 प्लेयर देख सकते हो और 9 प्लेयर जो है खो खो बेसबॉल में देख सकते हो, जो कि बेसबॉल यूएसए का नेशनल स्पोर्ट्स है। 7 प्लेयर खेलने वाली जो गेम है कबड्डी में देख सकते हो, सो प्लस फाइव रिजर्व में रहते हैं। और वाटर पोलो में देख सकते हो और हैंडबॉल में भी देख सकते हो। 4 प्लेयर खेलने वाला पोलो, 5 बास्केटबॉल, 6 वॉलीबॉल, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सब आप याद रखिएगा। प्लेयर्स ऑफ इंडिया जो कि विजय कुमार, गगन नारंग, अभिनव बिंद्रा, ये ओलंपिक रिसेंटली जैसे सबसे पहला इंडियन है जिसको अभिनव बिंद्रा को गोल्ड मिला है। ये साथ में कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौड़ जो है सिल्वर मिला है शूटिंग में। ये जितने भी विजय कुमार, गगन नारंग, ये सब कौन सा खिलाड़ी है, शूटिंग के खिलाड़ी है। अगला लियांडर पेस, महेश भूपति, सानिया मिर्ज़ा टेनिस खेलते हैं। आपसे पूछा जाएगा कौन सा खिलाड़ी किस गेम का है, तो आपको बताना होगा। बाईचुंग भूटिया, सुनील छेत्री जो कि फुटबॉल प्लेयर्स हैं, और सुनील कुमार, बबीता सिंह, साक्षी मलिक, ये सब रेसलिंग यानी कुश्ती खेलते हैं। विजेंद्र सिंह, मैरी कॉम, ये सब बॉक्सिंग खिलाड़ी हैं। और cricket players and names, Virat Kohli को चीकू के नाम पे जाना जाता है, तेंदुलकर को मास्टर ब्लास्टर, कपिल देव को हरियाणा हरिकेन के नाम पे, महेंद्र सिंह धोनी को कैप्टन पीस या कूल के नाम पे, अली पटौदी के दूसरा नाम है टाइगर करके बुलाया जाता है, डिपेंडेबल दी वॉल द्रविड़ को बुलाया जाता है, अजित वाडेकर यहाँ पे सौरव गंगुली को बंगाल टाइगर के नाम पे बुलाया जाता है, अजित वाडेकर कुछ नहीं है, सो सौरव गंगुली को बंगाल टाइगर, और सुनील गावस्कर को लिटिल मास्टर, विश्वनाथन आनंद जो कि चेस का खिलाड़ी, जितने भी ऊपर क्रिकेट के आप जानते हैं, विश्वनाथन आनंद चेस का खिलाड़ी है। साइना नेहवाल, पीवी सिंधु, पुलेला गोपीचंद, किडम्बी श्रीकांत बैडमिंटन प्लेयर है दोस्तों। और Narain Karthikeyan formula one motor racing, motor car racer है वो। गीत सेठी, पंकज अडवाणी बिलियर्ड्स यानी स्नूकर्स के नाम पे भी जानते हैं। और जीव मिल्खा सिंह गोल्फ खेलता है। मिल्खा सिंह जो कि जिसको हम फ्लाइंग सिख के नाम पे भी जाना जाता है और एथलेट है। पीटी उषा जिसको हम पयोली एक्सप्रेस, हिमा दास अभी रिसेंटली इनका आईपीएस भी मतलब डिप्टी आईपीएस भी बनी है वो। सो ओवरऑल क्या है, डिंग एक्सप्रेस के नाम पे जाना जाते हैं, ये सब एथलेट्स हैं। ध्यानचंद जो कि हॉकी का जादूगर कहते हैं, और मनप्रीत सिंह, धनराज पिल्लाई, सरदार सिंह, ये सब हॉकी के खिलाड़ी हैं। In the year Indian men's hockey team win its first Olympic gold medal, जो कि 1928 एंड 48 में इंडिया को इंडिपेंडेंट इंडिया होने के बाद इनको हॉकी में ओलंपिक गोल्ड मिला है because of this Dhyanchand.
और हमारा हॉकी जो है नेशनल गेम है। मेजर माउंटेन पिक्स के बारे में देखते हैं। अभी वो पूरा स्पोर्ट्स का कंसर्निंग ख़त्म। मेजर माउंटेन्स के हैं हाईएस्ट पीक जो कि माउंट एवरेस्ट 8848 मीटर्स है, जो कि नेपाल में है, काठमांडू इज़ द कैपिटल. अगला देखिए, Bachendri Pal was the first Indian women who scaled Mount Everest, सबसे पहले चढ़ने वाली औरत। संतोष यादव दो बार माउंट एवरेस्ट चढ़ा, हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है। जब माउंटेन्स की बारी आई उसका रिलेवेंट जो भी कंसर्निंग है रिपीटेशन भी आप लोगों के लिए हो रहा है। इंडियाज़ फर्स्ट माउंटेन जो कि जो कि इंडिया में सबसे बड़ा है, सेकंड हाईएस्ट माउंटेन भी कह सकते हैं वर्ल्ड में, जिसको हम कांचनगंगा के नाम पे जानते हैं। और गॉडविन ऑस्टिन आप जानते हैं, आ, जो कि 8611 मीटर है, वो अलग है और कांचनगंगा अलग है। So Kanchenjunga is the India second highest mountain और गॉडविन ऑस्टिन जो कि दूसरा माउंटेन है। Edmund Hillary and Tenzing Norgay scale the Mount Everest for the first time. सबसे पहले माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने वाले जो है एडमंड हिलारी और टेंजिंग नॉर्गे, इन दोनों ने यहाँ पे सबसे पहले माउंट एवरेस्ट पे गए थे। नंगा पर्वत जो कि इंडिया में है, 8126 मीटर्स हाइट है। नंदा देवी भी इंडिया में है जिसका मीटर 7813। विक्टोरिया डेजर्ट आप ऑस्ट्रेलिया में देख सकते हो। माउंट अबू जो कि राजस्थान में है, वहाँ पे आरावली, वहाँ पे जानते हैं पर्वत है जहाँ से लूनी रिवर काफ़ी साल्टेस्ट रिवर है, वहाँ से निकलता है। धौलागिरी इज़ इन नेपाल में देख सकते हो। माउंट कामेत जो कि इंडिया में उत्तराखंड में माउंट कामेत है, एक्टिव वाल्कनो आज भी वो जिंदा है, एकदम एक्टिव है। बैरन आइलैंड जो कि लाइव वॉल्केनो कह सकते हैं, साउथ एशिया अंडमान आइलैंड्स में देख सकते हो। अगला माउंटेन्स है Appalachians are the found in North America में देख सकते हो। माउंट कम्युनिज्म जो कि is located in the Cuba, that is sugar bowl of India के नाम, sugar bowl of the world के नाम पे भी जानते हैं। सो ये जो क्यूबा में आप माउंट कम्युनिज्म देख सकते हो, इसका जो कैपिटल है हवाना। द माउंट वेसुवियस जो कि इटली में है, एक वॉल्केनिक माउंटेन है। और माउंट किलिमंजारो अफ्रीका में है, स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट, और साथ में वहाँ पे सहारा डेजर्ट भी देख सकते हो, अटकामा डेजर्ट भी वहीं पर है। सो अलग-अलग जो कि अफ्रीका में क्या-क्या है आप लोगों को डेजर्ट के साथ-साथ माउंट भी आपको पता चल रहा है। ये नज़रअंदाज ना करो, अगर कहीं भी समझ में नहीं आ रहा दोबारा आप देख लो या कमेंट कर लो, एक दूसरे का हेल्प कर लो। आइलैंड्स देखा जाए, ग्रीनलैंड जो कि आर्कटिक ओशन वहाँ पे जैसे देखने को मिलता है, जहाँ पे लेस पॉपुलेटेड कॉन्टिनेंट कह सकते हैं, सबसे बड़ा आइलैंड है जो कि ग्रीनलैंड है। और Cuba Havana is capital, Caribbean Sea में देख सकते हो। ये जो ग्रीनलैंड है आर्टिक, आर्कटिक ओशन में देख सकते हो। सुमात्रा आइलैंड जो कि इंडियन ओशन में है।
न्यू गिनिया जो है वेस्ट पैसिफिक ओशन में देख सकते हो, ये सेकंड लार्जेस्ट आइलैंड है। आपसे पूछा जाएगा सेकंड लार्जेस्ट भी, तब आपको न्यू गिनिया देना पड़ेगा। द ग्रेट ब्रिटेन जो कि नॉर्थ अटलांटिक ओशन में देख सकते हैं। अगला देखिए deserts, world's largest desert Sahara, और ये नॉर्थ अफ्रीका में देख सकते हैं। एशिया's लार्जेस्ट डेजर्ट जो कि गोबी, गोबी चाइना या मंगोलिया रीजन में आप देख सकते हैं। ग्रेट सैंडी डेजर्ट मंगोलिया को कहते हैं। इंडिया's लार्जेस्ट डेजर्ट थार जो कि राजस्थान में है। कलहारी डेजर्ट साउथ अफ्रीका में देख सकते हो। द ग्रेटेस्ट आर्कीपिलागो, आर्कीपिलागो वो है ग्रुप ऑफ आइलैंड्स को कहते हैं। और इंडोनेशिया जो कि जकार्ता इज़ द कैपिटल. अभी रिसेंटली इंडोनेशिया का कैपिटल क्या है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और आर्कीपिलागो यानी ग्रुप ऑफ आइलैंड सबसे ज़्यादा वहीं पे आपको देखने को मिलता है। अगला देखिए national symbol, song, flag and animal, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। और जितने भी हम लोग इसके अंदर एनिमल, बर्ड, ट्री सबके बारे में फटाफट हम देख लेंगे। नेशनल सिंबल क्या है, लाइन कैपिटल ऑफ अशोका जो कि सांची स्तूप से लिया गया है, अपना अशोक ने इसका कंस्ट्रक्ट किया गया है। और नेशनल एंथम जो कि जनगण मना आप जानते हैं, रविंद्रनाथ ठाकुर जो कि गीतांजलि से लिया गया, विच वॉज इनिशियली बंगाली में लिखा गया था। अडॉप्टेड कब अडॉप्ट किया गया था इसको, 24 जनवरी 1950 में अडॉप्ट किया गया था। पहला दिसंग in on 27 December 1911 at Calcutta session. और शॉर्टन वर्जन जो कि आप जानते हैं 20 सेकंड तक इसका ड्यूरेशन होता है। और पहला लाइन और लास्ट स्टांजा आप देख सकते हो, फर्स्ट एंड लास्ट जो कि इसका शॉर्टन वर्जन है। फुल वर्जन ऑफ 52 सेकंड के होते हैं। कुल मिला के कितने स्टांजे हैं, 5 हैं। नेशनल एंथम जो कि in English version name is morning song of India by Rabindranath Tagore, जो कि रविंद्रनाथ ठाकुर ने इसको दिया गया था मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया करके। सो इंग्लिश वर्जन है वो। वंदे मातरम जो कि नेशनल सॉन्ग अपना बंकिम चंद्र चटर्जी जिसको अडॉप्ट किया गया था 1950 जनवरी ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर्थ और was first sung in 1896। Vande Mataram Anand Math से लिया गया है, 54 सेकंड्स होता है जो कि नेशनल एंथम 52 सेकंड्स के लिए होता है। और बाकी हम लोग अगला पार्ट में डिस्कस करेंगे। आई होप ये एक घंटे का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आप मुझे प्लीज़ अपना दोस्तों को भी शेयर करिए और कीप ऑन सब्सक्राइबिंग एंड जो भी है।